आज हम pattagobhi ka salad बनाएंगे। ये काफ़ी चटपटा और रिफ़्रेशिंग होता है। आप इसे वेट लॉस के दौरान भी ट्राई कर सकते हैं। pattagobhi ka salad बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम pattagobhi को इस तरह से पतला पतला कट कर लिया है। अब इसमें एक बारीक कट किया हुआ tamatar, एक चौथाई चम्मच kashmiri lal mirch powder, एक चौथाई चम्मच kali mirch powder, आधा चम्मच chat masala, एक चुटकी kala namak और एक चुटकी सादा namak डालेंगे। यहाँ पर namak कम ही डालेंगे क्योंकि chat masala में भी namak होता है। अब इसमें एक चुटकी garam masala डालेंगे और आधा nimbu ka ras डालेंगे। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें थोड़ा कट किया हुआ हरा धनिया डालेंगे और इसे मिक्स कर देंगे। अब pattagobhi का चटपटा सलाद बनकर बिल्कुल तैयार है। ये काफ़ी हेल्दी है। अब आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें, आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी।